मिर्ज़ा और साहिबा की अमर प्रेम कहानी। यह कहानी उस वक्त की है जब पंजाब दो भागों में बंटा हुआ था। पंजाब के एक छोटे से गांव खीवा में एक औरत ने एक बच्चे को जन्म दिया, लेकिन उस बच्चे के जन्म के साथ ही उसकी मां की मृत्यु हो गई। संयोग से उसी अस्पताल में एक औरत ने भी एक छोटी सी बच्ची को जन्म दिया। मां के मर जाने के कारण वह बच्चा बहुत रो रहा था और इस छोटे से बच्चे की यह हालत उस मां से देखी नहीं गई जिसकी अभी बेटी हुई थी। उस औरत ने उस बच्चे को अपना दूध पिलाया और उसकी भूख को शांत किया। उस दिन जन्मे यह दोनों बच्चे दूध के रिश्ते से भाई बहन बन गए। लड़के का नाम खेवा खान रखा गया और लड़की का नाम फतेह बीबी रखा गया। दोनों साथ ही साथ पढ़ाई किया करते थे। देखते ही देखते दोनों बड़े हो गए। फतेह बीबी की शादी करा दी गई और उसके कुछ समय बाद खेवा खान की भी शादी एक सुंदर सी लड़की से हो गई। कुछ समय बाद दोनों के घर बच्चों ने जन्म लिया। फतेह बीबी के यहाँ बेटा पैदा हुआ और खेवा खान के घर एक प्यारी सी बेटी हुई। लड़के का नाम मिर्ज़ा था और लड़की का नाम साहिबा। फतेह बीबी अपने बेटे मिर्ज़ा को अपने भाई के घर पढ़ने के लिए भेज दिया करती थी। दोनों बचपन से ही एक साथ पढ़ते थे। साथ में पढ़ते पढ़ते मिर्ज़ा और साहिबा की बहुत अच्छी दोस्ती हो गई और यह दोस्ती कब प्यार में बदल गई यह उन्हें भी पता नहीं चला। पढ़ाई करते करते दोनों ने एक साथ प्यार का ढाई अक्षर पढ़ना शुरू कर दिया था। लेकिन मौलवी साहब को इन दोनों की नज़रों में दिखाई देने वाले प्यार का कोई एहसास नहीं था। कब यह दोनों एक दूसरे के प्यार में इस कदर डूब चुके थे इसकी भनक किसी को भी नहीं पड़ी। प्यार में पड़े मिर्ज़ा और साहिबा को ना तो दिन दिखाई देता था और ना ही रात। दोनों बस सारा दिन एक दूसरे के बारे में सोचते रहते थे और ऐसा लगता था कि यह लोग मोहब्बत नहीं बल्कि एक दूसरे की इबादत कर रहे हैं। यूं तो देखने में बस दो शरीर थे, लेकिन इनकी आत्मा तो कब की एक हो चुकी थी। लेकिन कहते हैं ना, प्यार छुपाए नहीं छुपता। मौलवी साहब को भी इन दोनों के बीच के प्यार का एहसास हो गया और यह बात कब गली से होती हुई मोहल्ले और मस्जिदों में फैल गई, इसका इल्म किसी को भी नहीं था। दुनियादारी की बातों से साहिबा को बचाने के लिए मिर्ज़ा ने गांव छोड़ दिया और दूर जाकर रहने लगा।
मिर्ज़ा की याद में साहिबा का हाल बहुत ही बुरा था, लेकिन वह भी जैसे तैसे जिंदगी काट रही थी। मिर्ज़ा एक बहुत अच्छा तीरंदाज था। ऐसा माना जाता है कि उसकी कमान से निकला तीर कभी वापस नहीं आता और हमेशा निशाने को भेद देता। मिर्ज़ा अपने तीर को किसी भी दिशा में चला सकता था, वह हमेशा अपने साथ तीन सौ तीर लेकर चलता था। अगर मिर्ज़ा एक कुशल योद्धा था तो साहिबा भी बला की खूबसूरत थी। उसकी खूबसूरती को देखकर अच्छे अच्छे उसके दीवाने हो जाते थे। उसकी आंखों को देखकर लोगों अक्सर अक्सर डूब जाया करते। जैसे ही साहिबा कुछ बड़ी हुई वैसे ही उसका निकाह तय कर दिया गया। साहिबा का निकाह ताहिर खान के साथ पक्का कर दिया गया था। लेकिन साहिबा तो अपने दिल, दिमाग, आत्मा हर चीज से सिर्फ मिर्ज़ा की हो चुकी थी। इसीलिए साहिबा ने मिर्ज़ा को संदेश भेजा और कहा कि उसके परिवार वालों ने उसकी शादी तय कर दी है, तुम आकर मुझे यहाँ से ले जाओ। साहिबा की बात सुनकर मिर्ज़ा उसकी शादी के दिन साहिबा को लेने के लिए उसके घर गया। मिर्ज़ा ने अकेले साहिबा को अपने घोड़े पर बैठाया और साहिबा के भाइयों और उसके होने वाले पति से लड़ते हुए वहां से निकल गया। साहिबा के भाइयों और उसके होने वाले पति उन दोनों को मारने के लिए निकल चुके थे क्योंकि उन दोनों ने उन्हें शर्मिंदा किया था। इन लोगों से बचते हुए साहिबा और मिर्ज़ा काफी दूर निकल चुके थे। काफी दूर तक भागने के बाद मिर्ज़ा और साहिबा ने दूर एक पहाड़ी के पास आराम करने का विचार किया। वे दोनों एक पेड़ के नीचे बैठ गए। मिर्ज़ा घुड़सवारी करते हुए काफी थक गया था, जिसके वजह से उसे नींद आ गई। मिर्ज़ा को कहीं ना कहीं अपनी तीरंदाजी पर बहुत नाज था, क्योंकि उसे पता था कि उसके तीर से कोई नहीं बच सकता है। इसीलिए वह मैदान छोड़कर भागना भी नहीं चाहता था। लेकिन साहिबा यह नहीं चाहती थी, क्योंकि उसे पता था कि अगर मिर्ज़ा उसके भाइयों से लड़ेगा तो खून की नदियां बह जाएगी। इसीलिए साहिबा ने मिर्ज़ा के तीन सौ तीरों को तोड़कर फेंक दिया। साहिबा ने सोचा कि इसके बाद मिर्ज़ा को उसके साथ भागना ही होगा, जिससे किसी भी तरह का खून खराबा नहीं होगा। लेकिन कुछ समय बाद ही साहिबा के भाई और ताहिर खान उस जगह पर पहुंच गए। वहां पर उन्होंने तीरों की बारिश कर दी। सबसे पहला तीर साहिबा को जाकर लगा और उसकी चीख से मिर्ज़ा की नींद भी खुल गई। जब मिर्ज़ा की नज़र साहिबा पर पड़ी तो उसके आंखों में देखते ही उसे सारी बातें समझ आ गई। मिर्ज़ा ने साहिबा को कुछ नहीं कहा।
एक के बाद एक तीर साहिबा को लग रहे थे। इस तरह साहिबा को कुछ चालीस से पचास दिन लग गए। उसके बाद उसका शरीर पूरा छलनी हो गया। तब मिर्ज़ा ने साहिबा को कहा कि तुमने तो वादा किया था हम जिएंगे भी साथ और मरेंगे भी साथ, लेकिन अब तुम मुझे छोड़ कर जा रही हो। यह बात सुनते ही साहिबा बीच से हट गई। इसके बाद एक तीर सीधे जाकर मिर्ज़ा को लगा। इस तरह दोनों मोहब्बत करने वाले मौत की गोद में सो गए और इन दोनों की प्रेम कहानी हमेशा के लिए अमर हो गई। सच्चा प्यार ना तो जमाने से डरता है और ना ही इंसानों से। इसीलिए तो मोहब्बत करने वालों को बागी कहते हैं। उम्मीद है कि आपको यह कहानी अच्छी लगी होगी।